जय श्री राम। सुमन निटिंग क्रिएशन में आप सबका स्वागत है। तो जैसे कि मैंने ये सेकंड भाग में आपको दिखा दिया कि मैंने कैसे गला बनाया, कैसे मैंने क्रोशे से ये फ्लावर बनाया और ये मैंने फर्स्ट भाग में दिखा दिया था। अब मैं थर्ड भाग बनाने जा रही हूँ और ये सेकंड भाग में मैंने पफ वाले बाजू बनाए थे। ये यहाँ जो काफ़ी सारी चुन्नट आ रखे हैं ऊपर तो बहुत ही सुंदर लग रहे हैं। अब मैं थर्ड भाग में ये घेरा बनाने जा रही हूँ। तो देखो ये काफ़ी खुला है घेरा। तो मैं यहाँ से शुरू करा मैंने, यहाँ से मैं राउंड में यहाँ तक बना के लाई हूँ। तो ये मैंने चार चेन वाला बनाया। तो यहाँ पे मैं देखो कैसे बना रही हूँ। एक, दो, तीन, चार चार चेन बना ली। अब मैं इसके साथ इसको अटैच कर दूँगी। जो जो मैंने यहाँ पे डबल बॉर्डर बना रखा है इलास्टिक डालने के लिए, डोरी डालने के लिए। तो इस, वो मैंने यहाँ सिला था ये तो ये सिलाई के साथ मैं इसको अटैच कर रही हूँ। दो, तीन, चार। फिर मैं थोड़ी दूरी दूरी पे ले रही हूँ, पास में नहीं ले रही हूँ, क्योंकि जब मेरा घेरा नीचे नीचे को बनेगा तो खुलता जाएगा कि काफ़ी फंदे डालने पड़ेंगे उसमें। तो इस तरीके से ऊपर से मैं कम ले रही हूँ। अब मैंने यहाँ पे मैंने देखो मैं चार चेन बना के टोटल ये सारे लेके आ गई इधर से। यहाँ पे मेरा शुरुआत है तो यहाँ पे मैं इसको स्लिप स्टिच कर दूँगी पहले। यहाँ ले आई मैं। अब इसमें मैं एक, दो, तीन, चार चार बना लिया। इसके बाद मैं फिर एक डबल क्रोशिया फिर बनाया मैंने। फिर मैं इसमें एक, दो, तीन तीन डबल क्रोशिया बना लिए। फिर इसमें मैं दो बारी और बनाऊंगी डबल क्रोशिया। तीन मैंने बीच में चेन लिए, दो मैंने यहाँ डबल क्रोशिया लिए, तीन चेन लिए। फिर मैंने एक, दो दो बारी डबल क्रोशिया ले लिया। फिर मैंने एक चेन और ले ली। फिर मैं अगली वाली जाली में जो मैंने चार चेन बना रखा है, इसमें मैंने फिर इस तरीके से एक, दो, फिर तीन चार चेन लूँगी, एक, दो, तीन तीन चेन ले ली, फिर एक डबल क्रोशिया, फिर दूसरा डबल क्रोशिया। मैं ऊपर ज़्यादा नहीं ले रही हूँ क्योंकि जैसे जैसे मेरा नीचे को बनता जाएगा, जैसे यहाँ आ जाएगा नीचे बन के यहाँ से यहाँ तक, तो तब थोड़ा सा घेर में ज़्यादा ये मैं बढ़ाती जाऊँगी। बीच बीच में मैं थोड़ा सा इसको जैसे चार लाइन बना ली, चार लाइन के बाद मैं तीन डबल क्रोशिया कर दूंगी। तो इस तरीके से मैं इसका घेर बनाऊंगी। तो आगे मैं दिखाऊंगी वीडियो में मैंने किस तरीके से बनाया। तो यहाँ से फिर मुझे ज़्यादा घेर चाहिए होगा ताकि मेरे ये पत्ते उठे उठे से लगे, नीचे अंदर से घेर बड़ा लगे। तो मैं अभी इसको ऐसे ही बनाती जाऊँगी। एक चेन ले ली, फिर मैं अगली जाली में जो मैंने चार चेन बनाई थी उसके बीच में ले लिया, तो दो डबल क्रोशिया बना लिए, एक, दो, तीन, तीन चार चेन बना ली, फिर एक, एक डबल क्रोशिया हो गया, फिर दूसरा डबल क्रोशिया हो गया, फिर मैं एक चेन ले लिया, फिर फिर मैंने अगली जाली में, तो इसको मैं पूरे राउंड को इसी तरीके से बनाऊंगी।
तो मैं यहाँ तक लेके आ गई हूँ ये। अब यहाँ पे मैं स्लिप स्टिच कर दूँगी। एक राउंड मेरा बन गया। अब मैंने जो सबसे पहले चार चेन बनाई थी, इसमें मैं ऊपर लेके ऐसे मैं स्लिप स्टिच कर दूँगी। फिर मैं अगले वाले में ले जाऊँगी, स्लिप स्टिच करूँगी। फिर जो मैंने यहाँ पे तीन चेन बनाई अंदर, इसके अंदर लेके स्लिप स्टिच करके फिर एक, दो, तीन तीन चेन बना के अभी मैं दो ही बार डबल क्रोशिया बना रही हूँ। तीन चार लाइन तक मैं ऐसे ही बनाऊँगी, क्योंकि मुझे ऊपर से ज़्यादा नहीं चाहिए, नीचे नीचे को मुझे बड़ा घेर चाहिए। अब यहाँ पे मैं फिर तीन चेन ले ली मैंने, फिर इसके अंदर मैं डबल क्रोशिया बनाऊँगी। तो ये दो बारी मैंने डबल क्रोशिया बनाऊँगी तो इसमें मैं थोड़ा लूज हाथ रखूँगी ताकि मेरी ये फलियाँ सी लंबी लंबी आ जाएँ, क्योंकि ऊपर तो इससे कोई वो नहीं है, नीचे नीचे को मैं थोड़ा सा ठीक ठीक बनाऊँगी। तो अभी मैं काफ़ी लूज लूज लंबा फंदा ले लूँगी। देखो इस तरीके से ये लंबा चावल ले लूँगी ऐसे, एक दो तीन, तीन चेन ले ली मैंने। इस चावल को मैं खींच लूँगी, थोड़ा लंबा कर लूँगी कि मेरा ऊन भी कम लगे और जल्दी भी बढ़े। तो अंदर से ज़्यादा टाइट बनाने का कोई फ़ायदा नहीं है। जब नीचे नीचे को आएगा, जहाँ से मेरे पत्तों का कट पड़ता है, तो वहाँ से फिर एक चेन ले लिया, फिर मैं अगले में ले लिया मैंने। तो इस तरीके से ये थोड़ा लंबा सा टाँका लूँगी, एक दो तीन, तीन चेन ले ली, फिर इसमें दो डबल क्रोशिया। तो ऐसी ही मैं तीन चार राउंड तक ये बना लेती हूँ पहले, फिर आगे दिखाती हूँ। तो मैंने इतना बना लिया ये ये क्रोशिया की देखो यहाँ से नीचे को बना लिया मैंने। अब इसमें मैंने चार चावल वाले जो मैं चार डबल क्रोशिया बना रही थी एक जाली में, तो एक दो तीन चार पाँच छः, छः लाइन तक मैंने डबल क्रोशिया बनाए हैं, दो डबल क्रोशिया बनाए हैं एक जाली में। और उसके बाद मैंने तीन डबल क्रोशिया बना रही हूँ। तो देखो ऐसे एक दो तीन, तीन बारी बनाए ये। तो इसमें बना रही हूँ मैं एक, एक दो तीन, अरे चौथी लाइन चल रही है मेरी। तो चार लाइन मेरी ये शुरू हो गई है, मैंने यहाँ तक बना के ले गई हूँ। अब मैं इसमें क्या कर रही हूँ देखो, अब मुझे घेर थोड़ा नीचे को फैला हुआ होना चाहिए, क्योंकि जब पत्ते के नीचे आएगा तो थोड़ा उठा उठा होना चाहिए पत्ता। तो इस तरीके से देखो, वैसे तो ये अभी भी सुंदर लगने लग गया, दिखने लग गया। अब इसमें जितना भी झोल आए तो ये पत्ते थोड़े से उठेंगे। तो आप ऐसे भी कर सकते हो कि इसके अंदर कपड़ा सिल के जो घेर बनता है, जैसे हम फ्रॉक के नीचे लगाते हैं, स्टीप नेट लगाते हैं, या फिर थोड़ा अस्तर वाला जो अस्तर भी लगा के, अरे फ्रॉक ऐसे आपकी ऊपर को उठने शुरू हो जाएगी ये पत्ता। तो देखो इस तरीके से बनेगा ये, यहाँ तक ये बन गया। अभी दो लाइन में यहाँ तक आ जाएगा, यहाँ किनारे तक दो लाइन में आ जाएगा शायद। तो उसके बाद फिर एक लाइन और बनाऊंगी जब मैं फिनिश करूंगी। तो देखो कितना प्यारा सा सुंदर सा दिखने लग गया अभी से। ये मेरा पत्ता है ऊपर और ये नीचे से मेरा घेर आ गया। अब मैं इसमें क्या करूँ, जो मैं एक चेन ले रही हूँ बीच में, तो उस चेन में भी मैं दो डबल क्रोशिया शुरू कर दिया मैंने बनाना। तो अभी देखो इसमें मैंने जैसे चार, ये मैंने तीन बारी बना लिया, एक जाली में से तीन बारी। अब मैं इसके बीच में दो चेन ले रही हूँ, बस दो चेन ले रही हूँ उसमें। अब इस तरीके से एक मैंने चेन ले लिया। अब मैं यहाँ देखो अब इतना लूज बना रही हूँ मैं, पहले एक फंदा ले लिया, फिर ऐसे, फिर ऐसे, फिर इसके बीच में भी एक चेन लूँगी। यहाँ पे मैं पहले एक चेन ले रही थी, अब मैं इसमें चेन नहीं, अब मैं इसमें चेन की जगह पर ये चावल बना रही हूँ। देखो ऐसे, तो इसमें मैं दो बारी बना रही हूँ और अगली बार मैं इसमें चार बारी बनाऊँगी और इसमें तीन ही बारी बनाऊँगी, क्योंकि काफ़ी घेर हो जाएगा। फिर बच्चे का हिसाब भी देखना है कि बच्चा छोटा है तो ऊन ज़्यादा भारी ना लगे उसे, फ्रॉक ज़्यादा भारी ना लगे। अब ये मैंने तीन बार तीन चावल वाले बना रखे हैं, तो यहाँ पे मैं तीन ही चावल बनाऊँगी। अभी एक बारी बन गया, दो, तीन, तीन बारी बन गया। अब इसमें मैं दो चेन ले लूँगी, दो चेन ले ली मैंने। फिर मैं तीन चावल और बनाऊँगी इसके अंदर। तो ये जो डबल क्रोशिया बन रहा है ये, इसको चावल भी बोलते हैं, तो इसलिए मैं चावल बोल रही हूँ। तो इस तरीके से देखो ये तीन डबल क्रोशिया इधर बन गई, फिर मैंने दो चेन ले ली बीच में, फिर तीन डबल क्रोशिया इधर बन गई है। तो इस तरीके से ये बनता हुआ जा रहा है। अब मेरा यहाँ तक मैं पूरा यहाँ पूरे घेर में बना के लाई हूँ, तो इसको मैं पूरा कर लेती हूँ पहले। तो एक चेन ले लूँगी, फिर इस तरीके से फिर बीच में एक चेन ले लूँगी, फिर एक बारी डबल क्रोशिया और बनाऊँगी, फिर एक चेन लेके मैं ये जो फूल बनाए मैंने, तितली जो बनाई है, इसके अंदर मैं फिर पहले तीन डबल क्रोशिया बनाऊँगी, तीन डबल क्रोशिया बना लिया, सॉरी, फिर इसके बाद मैंने दो चेन ले ली, दो चेन ले ली, फिर एक डबल क्रोशिया और बन गया, फिर एक डबल क्रोशिया और बन गया, फिर एक डबल क्रोशिया और बन गया। तो ये तीन चावल मैंने बना लिए इसमें। फिर मैंने चेन ले लिया, फिर जहाँ मैं एक चेन ले रही थी इसी के अंदर मैं ऐसे डाल के यहाँ पे मैं दो डबल क्रोशिया बनाऊंगी। एक डबल क्रोशिया बन गया, फिर एक चेन ले लिया, फिर एक डबल क्रोशिया और बना लिया, फिर चेन ले लिया, फिर ऐसे तीन डबल क्रोशिया लूँगी पहले, तीन डबल क्रोशिया, दो चेन, फिर तीन डबल क्रोशिया। अब मेरा ये लास्ट में रह गया, यहाँ पे मैंने दो डबल क्रोशिया बना लिए। अब मैं इसके अंदर फिर तीन डबल क्रोशिया, फिर मैं स्लिप स्टिच से इसे बंद कर दूँगी। ऐसे तीन बारी लेना है, एक दो, दो चेन ले ली, एक, दो, तीन, और इसमें भी मैं एक बारी दो डबल क्रोशिया बना दूँगी। एक चेन ले लिया, दो डबल क्रोशिया, एक चेन। अब मैं इसको यहाँ पे स्लिप स्टिच करूँगी। तो देखो जो मैंने सबसे पहले तीन बनाए, इसके ऊपर ले लिया, फिर अगले के ऊपर स्लिप स्टिच कर दिया, फिर यहाँ ले आई, स्लिप स्टिच कर दिया, फिर एक, दो, तीन, फिर इसमें तो मैं तीन तीन ही बनाऊँगी, इसके अंदर मैं चार चार बनाऊँगी। तो चार, सॉरी, इसमें मैं छः बनाऊँगी तो इसमें चार बनाऊँगी। तो एक बारी हो गया, दो, तीन, दो चेन, एक, दो, तीन, फिर एक चेन ले ली मैंने। अब मैं इसके अंदर बनाऊंगी। देखो अब जो मैंने दो बनाए थे ये, अब दो के अंदर बनाने जा रही हूँ। एक डबल क्रोशिया, दो डबल क्रोशिया, इसके अंदर एक चेन लूँगी। एक चेन ले ली मैंने, फिर दो डबल क्रोशिया और बनाऊंगी। अब मैं इसको जो जितने भी राउंड बनाऊंगी, दो या तीन राउंड, तो मैं इतने ही बनाऊंगी, ऐसे ही बनाऊंगी। एक में जो मैंने अभी उठाए दो, इसके बाद मैं चार ही चार डबल क्रोशिया इसके अंदर बनाऊंगी और छः डबल क्रोशिया इसके अंदर बनाऊंगी। तो इसी तरीके से मैं पहले दो लाइन और बना लेती हूँ, फिर शायद दो लाइन में मेरा हो जाएगा। तो दिखने में तो फ्रॉक बहुत सुंदर दिखने जा रही है। देखो बीच में मैंने इलास्टिक डाला है, तो आप इसमें मैं बेल्ट भी बनाऊंगी एक। तो देखो इस तरीके से फ्रॉक का घेर सुंदर दिख रहा है, तो आप भी बना सकते हो। तो इसलिए लूज बनाए, इसमें ठंड तो हमने बचानी नहीं है, हमने तो ये सिर्फ फ्रिल के लिए बना रहे हैं कि हमारे ये पत्ते से ऊपर को अच्छे से उठ जाए। तो देखो इस तरीके से सुंदर दिख रहा है। ये जब हमारे सारे पत्ते इस तरीके से ये आ जाएंगे और ये फ्रिल बन जाएगी पूरी, तो बहुत सुंदर दिखने वाला फ्रॉक बनेगा ये। और फ्रॉक तो मैंने काफ़ी सारी बना रखे हैं, मैं उनकी भी आपको पिक्चर मैं इसको ज़रा बना लेती हूँ।
पहले दिखाती हूँ।
और अभी तो इसमें बहुत सारा काम है, इसमें छोटी छोटी जूतियाँ बनेगी, अभी हेयर बैंड बनेगा और बेल्ट बनेगी, तो अभी बहुत सारा काम है इसमें। तो पहले मैं इसको पूरा कर लेती हूँ। I hope आप लोगों को पसंद आएगा। और प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, सब्सक्राइब नहीं करते हो मुझे भी थोड़ा सा आगे बढ़ने का मौका दीजिए। Thank you. Subscribe करोगे तो मैं ज़रा पहले इसको बना लेती हूँ, फिर आगे दिखाती हूँ। तो इस तरीके से मैंने ये फ्रॉक तैयार कर लिया। देखो अब ये मेरा घेर तैयार हो गया, ये बहुत ही सुंदर लग रहा है घेर। देखो अब इसमें ये मैंने दो फूल बना के इस तरीके से बना के यहाँ पे लगा दिए, ताकि ये जो मैंने ये ऊपर को ये बॉर्डर से ये फीती सी बनाई है तो इसके साथ मैंने अटैच कर लिया इसको। इसको सिल दिया मैंने यहाँ पे और सुंदर भी दिख रहा है। अब घेरा मेरा बहुत सुंदर, बहुत ही काफ़ी अच्छा बना हुआ है, देखो इस तरीके से। और जब ये इस तरीके से दिखेगा फिर ये पत्ते मेरे इतने ऊंचे रहेंगे और घेर मेरा ये घेर का जो ये मेरी फ्रिल है ये दिखेगी नीचे को। तो यहाँ से मैंने बढ़ाए थे, यहाँ से मैंने पहले पहले तो मैं यहाँ से यहाँ से दिखाती हूँ। यहाँ से पहले मैंने चार चार बनाए थे, चार चार चावल बनाए थे, डबल क्रोशिया बनाए थे। तो एक दो तीन चार पाँच छः, छः लाइन तक मैंने डबल क्रोशिया बनाया। छः लाइन के बाद मैंने तीन डबल क्रोशिया बनाए एक जाली में। तो ये एक दो तीन चार पाँच छः सात, सात जाली तक मैंने तीन डबल क्रोशिया बनाए। मैंने ज़्यादा नहीं बढ़ाए क्योंकि मैंने यहाँ पे जो मैं चेन ले रही थी बीच में, एक चेन ले रही थी, तो इसके बीच में मैंने पहले मैंने दो लिए, एक डबल क्रोशिया बनाया, एक चेन बनाई, फिर एक डबल क्रोशिया और बनाया। फिर अगली सिलाई में मेरी जब अगला राउंड आ गया तो फिर मैंने दो दो डबल क्रोशिया बनाया और बीच में एक एक चेन लिया। पहले एक डबल क्रोशिया, फिर दूसरा डबल क्रोशिया, फिर बीच में मैंने दो चेन लेके, एक चेन लेके, सॉरी एक चेन लेके और यहाँ पे फिर दो डबल क्रोशिया बना दिए। और यहाँ पे मैं तीन, दो चेन ले रही थी, दो चेन इसके अंदर है और एक चेन इसके अंदर बनाई मैंने। इस तरीके से मेरे ये डबल क्रोशिया बने हैं यहाँ पे। तो ये मेरे सात लाइन, अब मेरी टोटल लाइन हो गई है। तो आपको बड़े बच्चे का बनाना है तो आप ज़्यादा बना सकते हो। तो मेरी इसमें एक दो तीन चार पाँच छः, छः लाइन तक मैंने दो दो, दो डबल क्रोशिया बनाए एक जाली में, और तीन और तीन छः सात बारी मैंने तीन तीन डबल क्रोशिया बनाया। तो आप आगे जाके इसमें ना बढ़ा के यहाँ डबल क्रोशिया बना सकते हो और बढ़ा सकते हो यहाँ पे। जैसे चार बना लिया, फिर दो लाइन बना के पाँच बना लिया, एक साइड पाँच एक साइड पाँच, बीच में दो चेन तीन चेन जो आपकी इच्छा है। बड़े बच्चे का बना रहे हो, ये छोटे से बच्चे का है, तो इसका घेर काफ़ी अच्छा खुल गया फिर नीचे को घेर, तो बहुत ही सुंदर लग रहा है ये। और यहाँ पे मैंने ये, ये मैंने बताई दिया कि यहाँ पे मैंने ये दो फूल से क्रोशे का, तो ये मैं फूल बनाना बताऊंगी आपको कि मैंने सारे में एक ही जैसा बनाया। बाकी बाजू मेरी पफ वाली बाजू है, तो ये मैंने पफ वाली बाजू बना ली, पीछे एक बटन लग गया। अब मैंने इसके साथ छोटी सी दो, ये देखो एक जोड़ी क्रोशे की जूतियाँ बना ली। तो बच्चा जब चलेगा तो बहुत ही सुंदर लगे दिखने वाला है। तो देखो इस तरीके से ये खुल जाएगा। और यहाँ पे मैंने डोरी डाल दी। तो ये मैंने क्रोशे से ये वाली वीडियो मैंने पहले डाल चुकी हूँ अपने यूट्यूब चैनल पे, तो आप वहाँ जाके सर्च करके तो आप सुमन निटिंग क्रिएशन पे जाओगे तो आपको दिख जाएगा। तो इसका बनाने का तरीका मैं वीडियो पहले डाल चुकी हूँ, तो इसमें मैंने वीडियो नहीं बनाई है।
एक मैंने इसमें हेयर बैंड बना लिया। अब हेयर बैंड में मैंने क्या करा, देखो ये फूल बनाया। फूल बनाने का तरीका भी मैंने पहले डाल रखा है। बस यही लंबी सी चेन बनाई, उसमें मैंने ये दो दो तीन तीन इस तरीके से बनाया। तो ये मैं थोड़ा सा आपको बता दूँगी, अब की बार बता दूँगी। और यहाँ पे मैंने दोनों धागे लेके एक एक लाइन इस तरीके से मैंने यहाँ से मैंने शुरू करा है, यहाँ से शुरू करा और यहाँ बनाती गई, पूरा टोटल बनाया। फिर यहाँ पे मैंने दो बटन लगा लिए पीछे साइड और फूल बना के इसके बीचों बीच में टांग दिया। तो बहुत ही सुंदर दिख रहा है हेयर बैंड भी आपको। अब ये तो मेरे तैयार हो गया, हेयर बैंड तैयार हो गया, जुतियाँ मेरी तैयार हो गई, बहुत ही प्यारी शूज लग रही हैं। देखो फ्रॉक से ज़्यादा सुंदर जुतियाँ लग रही हैं और फ्रॉक मेरा तैयार हो गया। अब इसमें मैंने यहाँ इलास्टिक डाल रखा है, मैंने यहाँ पे बीच में अंदर से जो मैंने यहाँ डबल करा था तो मैंने सेकंड भाग में डाल दिखाया, ये थर्ड भाग है मेरा। तो उसमें मैंने दिखाया था कि मैंने डबल कैसा बनाया और उसके अंदर इलास्टिक डाल रखा है। तो आप टाइट कर सकते हो, मैंने अभी लूज रखा है, टाइट कर सकते हैं इसे। उसके बाद मैंने एक बेल्ट बनाई है, ये मैंने डबल बनाया, ऐसे बुन के ले गई, यहाँ मैंने डबल कर दिया था। ये देखो पीछे दोनों सिलाई के फंदे घटा के, और उसके ऊपर मैंने ये इस तरीके के फूल बनाए, जो फूल मैंने यहाँ पे बनाया। तो ये मैंने दूसरे धागे से, ये जो मेरा डबल शेडेड धागा है, इससे मैंने फूल बना के और इसके ऊपर इनको अटैच कर दिया। अब मैंने यहाँ पे क्या करा, दो डोरी डाली है, बीच में ये अटैच हो गया तो ये डोरी ऊपर नीचे हो जाएँगी, ये ये ऊपर नीचे की साइड है। तो इसको हम टाइट भी कर सकते हैं इस तरीके से कि आगे ही आगे बांधना है और पीछे को हम डोरी ऐसे करके बांध के उल्टी साइड को ऐसे हम इसको पीछे भी बांध सकते हैं। पीछे बांधो चाहे साइड में बांधो। तो इसमें मैंने डोरी डाली है, आप किस साइड को भी इसको साइड में बांध सकते हो, आगे ला सकते हो इसकी डोरी। अब डोरी मैंने क्या करा, दो अलग अलग क्रोशे की डोरी बनाई है पहले यहाँ तक ये डोरी बनी है। इसके बाद मैंने थोड़ा सा धागा लगा के इसको चुटिया जैसे गुथ दिया और ताकि ये निकले ना। अब ये दोनों तरफ हो गया, बीच में मेरी सिलाई आ गई है। सिलाई क्या आ गई है, ये मैंने अटैच कर दिया तो इनसे ये बीच में बंध गया तो डोरी ऊपर नीचे नहीं जाएगी। ये दोनों तरफ से आराम से हम जब बांधेंगे तो इसको फैला के भी देखो काफ़ी लंबी बनी है, पीछे तक जा सकती है डोरी। अब इसमें तुम साइड में भी बांध सकते हो, इसे साइड में ऐसी गांठ लगा लो इस तरीके की और यहाँ पे फूल बना लो। चाहे आप बीचों बीच में भी इसकी गांठ लगा सकते हो, आगे आगे अगर ऐसे भी करना है आप आगे कर सकते हो, पीछे इसकी गांठ लगा सकते हो। तो कैसे भी आप नहीं डालना चाहे डोरी किसी और के ऊपर भी ये ये बेल्ट नहीं डालना चाहते हो स्वेटर के ऊपर किसी और के साथ भी डाल सकते हो। इसलिए मैंने बीच में यहाँ पे इलास्टिक डाल रखा है। देखो मैं ये यहाँ पे दिखाऊंगी, ये मैंने इलास्टिक डाल रखा है इसमें। अभी मैंने और टाइट करूँगी तो थोड़ा सा मेरा सही से दिखेगा। तो देखो यहाँ से मैंने जो उठाया था, देखो फ्रिल कितना प्यारा सा लग रहा है यहाँ पे।
अब मैं इसकी ये फूल बनाना बताती हूँ आपको। बस ये फूल बनाना रह गया और इसके जूते की वीडियो तो आपको मिल जाएगा यूट्यूब पे। और ये सिंपल ही है, इसका कुछ नहीं है तो इसका फूल बनाना भी बता दूँगी अभी इसी वीडियो में। ये थर्ड भाग है मेरा, तो आप लाइक शेयर ज़रूर करिए, प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। तो मैं अब आपको इसकी वीडियो बनाना बताऊंगी। तो इस तरीके से देखो, पहले मैजिक रिंग बना लूँ। अब ये फूल बनाना बता रही हूँ मैं आपको। इस तरीके से एक दो तीन, दो डबल क्रोशिया हो गया, तीन डबल क्रोशिया हो गया, चार डबल क्रोशिया हो गया, पांच डबल क्रोशिया हो गया, पांच डबल क्रोशिया हो गया। मैंने फंदे से क्रोशिया से निकाल लिया और यहाँ डाल के इसको मैंने इस तरीके से बांध दिया। यहाँ पे मैंने एक चेन ले ली, एक चेन और ले लूँगी। फिर मैं जो धागा मैंने यहाँ मैजिक रिंग के लिए एक गोलाई बनाई थी इसके अंदर डालूंगी, फिर पांच बारी बनाऊंगी। फिर एक डबल क्रोशिया हो गया, दो, तीन, चार, पाँच, पाँच बना लिया। फिर इसको मैंने उतार दिया। अब जहाँ मैंने शुरू करा था देखो यहाँ से, फिर ऐसे लेके इसको स्लिप स्टिच कर दिया। फिर यहाँ पे दो चेन ले ली मैंने। तो ऐसे मैं ये इसमें बनाए मैंने सात बनाए, सात बारी बनाए। तो इसमें अभी मेरे दो बारी हो गया, तो सात बारी और बनाऊंगी, सॉरी दो बारी हो गया मेरा, तो पांच बारी अभी और बनेगा। तो ये धागे को थोड़ा सा आप दो बारी भी घुमा सकते हो इस गोला गोल वाले धागे को, जो मैंने गोलाई करी है, जो इसका मैंने रिंग बनाया। पांच बारी बन गया। फिर मैंने क्रोशिया से उतार दिया और जो शुरू का बनाया उसमें डाल के और इसको स्लिप स्टिच कर दूंगी। ये मैंने स्लिप स्टिच कर दिया। फिर दो चेन बना ली। बहुत आसान है ये फूल बनाना और बहुत प्यारे से लग रहे हैं फूल। इसको आप कहीं पे भी बना सकते हो, स्वेटर पे लगा सकते हो, बच्चे का प्लेन स्वेटर बना के ऐसे फूल बना के क्रोशिया के, अगर आपको क्रोशिया आता है तो ऐसे फूल बना के कहीं पे भी आप इसको अटैच कर सकते हो। तो ऐसे मैं ये मैंने आपको बता दिया, ये सात बारी बनाना है। सात बारी बनाने के बाद धागा कट कर दूंगी, इतना छोड़ दूंगी धागा कि जो मेरा है उसमें अटैच करने के लिए मुझे दूसरा धागा ना लगाना पड़े। और आसान है, एकदम आसान है। आप बनाना चाहोगे तो बहुत ही प्यारा भी लगता है और बहुत आसान भी है, तो आप बना सकते हो। ये वीडियो में मैंने आप लोगों को बता ही दिया कि किस तरीके से बना रही हूँ। तो मेरा छः बारी बन गया, अभी मैं सातवीं बारी बना रही हूँ।
तो आप इसे बड़ा भी बना सकते हो, जितना गोल बनाओगे, बड़ा बनाओगे तो उतना ही बड़ा फूल दिखेगा ये। आपको बड़ा फूल बनाना है तो आप बड़ा फूल भी बना सकते हो। तो मैंने ये फ्रॉक में लगाना था, इसलिए छोटे छोटे ही अच्छे लग रहे हैं। और ऐसे बना के रख लो। अब देखो क्या करना है मैंने। अब इसको मैं डोरी को खींच दूंगी। सात बारी बन गया, डोरी मैंने खींच दी है, ये जो मैंने धागा था खींच दिए। अब यहाँ पे मैं इस तरीके से स्लिप स्टिच कर दिया। अब बस अब मैंने इस तरीके से धागा कट कर दूंगी यहाँ पे और इसको यहाँ पे इसके अंदर से ले आऊँगी। तो देखो कितना सुंदर सा बन गया ये। अब मैं इसका इतना सा धागा इसको कट कर दूंगी यहाँ से। तो ये मैंने धागा कट कर लिया। अब मैं इसको निकाल लूँगी इस धागे को इसके अंदर से ऐसे और कस के इसको बांध दूंगी। अब यहाँ पे मैंने ये बांध दिया, अब ये कहीं नहीं खुलेगा। और जब हम इसको अटैच करेंगे, कहीं पे भी लगाना होगा आपको, तो जैसे अब हम इस इस तरह दिखा देते हो। अब जैसे ये रखा, सुई रखी, इधर से इधर ले लिया, फिर इधर से इधर ले लिया, बीच में इसको थोड़ा सा और कस के खींचना पड़ेगा तो इसका छेद बिल्कुल बंद हो जाएगा। और अगर आपके पास मोती है तो आप इसके ऊपर मोती भी लगा सकते हो। तो अब मैं इस तरीके का फूल बनाना बताती हूँ कि कैसे बनाए। हम यहाँ पे पहले एक लंबी सी चेन बना लो। आपको कितना बड़ा फूल बनाना है तो इसमें मैं आपको सिखा रही हूँ तो मैं थोड़ा छोटा ही बनाऊंगी, लेकिन उसमें मैंने पचास फंदे डाले थे, पचास चेन बनाई थी। तो इसमें मैं आपको बता देती हूँ कि किस तरीके से बनेगा। आपको जितना चाहे तीस, पैंतीस, चालीस, पचास, साठ, सत्तर, जितने लंबी वो चाहे फूल चाहे उतना बनाना है। तो इसमें मैंने थोड़े से ही डाले हैं। अब मैं यहाँ पे क्या करूँगी, देखो एक दो तीन, तीन बना ले। अब जो मेरे ये आखिरी चेन थी इसमें डाल के मैंने ऐसे बना लिया। अब मैं यहाँ पे एक चेन लूँगी, एक चेन के बाद मैं एक छोड़ के एक में डालूँगी, एक छोड़ दिया मैंने बीच में, दूसरे में डाला मैंने, ये मैंने बना लिया। इसमें मैं दो चेन ले लूँगी, दो ले लो आप, तीन ले लो, जितना बड़ा फूल बनाना होगा। तो इसको मैं आइडिया बता रही हूँ आपको। फिर मैंने एक डबल क्रोशिया इसी छेद में से और बना लिया। फिर मैं एक चेन लूँगी, फिर मैं एक छोड़ के दूसरे चेन में ले, दूसरे जो मैंने चेन बना रखे उसमें अभी डबल क्रोशिया बन गया। फिर एक दो, दो चेन ले ली मैंने, इसी के अंदर डाला, फिर मैं डबल क्रोशिया बना लूँगी। डबल क्रोशिया बनाया, फिर ऐसी चेन बनाई, फिर एक छोड़ दिया दूसरे में। तो ऐसे थोड़े दूर दूर पे बनता है। दो चेन ले ली बीच में। अब मैंने थोड़ा इतना बना लिया ये। अब यहाँ लास्ट में जैसे मैंने एक चेन छोड़ के दूसरे में ले लिया, फिर यहाँ पे दो चेन लेके इसी छेद में से मैंने फिर एक बार और डबल क्रोशिया बना लिया। अब तीन चेन ले ली मैंने, अब मैं वापस हो जाऊंगी। तीन चेन ले ली, फिर इसी के अंदर मैं आप छः भी ले सकते हो, दस भी ले सकते हो, आपको जितना बड़ा फूल बनाना है। तो मैं इसमें पाँच चेन लूँगी। तो ये मेरे तीन हो गया, एक मैंने जो तीन चेन ली थी वो हो गया, दो ये हो गया, तीन चार पाँच। तो इससे आपका छोटा सा फूल बनेगा। इसके बाद हमने क्या करना है, देखो ये जो हमारे बीच में है जहाँ हमने एक चेन ली थी इसको स्लिप स्टिच कर देना है। फिर हमने फंदा लेना है, फिर हमने यहाँ पे पांच बना देने हैं, एक दो तीन चार पाँच। फिर हमने फंदा नहीं लेना है, सिर्फ क्रोशिया ऐसे लेना है और स्लिप स्टिच कर देना है। फिर हम फंदा लेके अगले में बना देंगे पाँच। इस तरीके से आप सात बना लो, दस बना लो, जिसको आपको जितना बड़ा पंखुड़ी चाहिए फूल के। तो मैं छोटा ही बना रही हूँ, आपको दिखा रही हूँ मैं सिर्फ आपको कि मैंने इस तरीके से बनाया। इसमें भी मैंने उसे पाँच नहीं, यहाँ पे मैंने थोड़ा बहुत ही लिए हैं कि एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, नौ बारी लिए मैंने इसमें। तो आप आठ बारी, नौ बारी, दस बारी, जितना बड़ा फूल चाहिए आपको, आप उस हिसाब से ले ले लीजिए। तो मैं लास्ट वाले फंदे में आ गई हूँ। तो यहाँ पे भी हमने पाँच ले लेने हैं। तो दो हो गए मेरे, तीन चार और एक पाँच, पाँच हो गए। अब मैं इसको ऐसे स्लिप स्टिच कर दूंगी, यहाँ नीचे को ले जाऊंगी मैं। दो बारी मैंने स्लिप स्टिच कर ली। अब आपने क्या करना है, यहाँ पे धागा तोड़ के अब मैं यहाँ पे धागा खींच लूँगी ऊपर को, और यहाँ पे मैं थोड़ा सा उसको सिलने के लिए इतना धागा ले लूँगी कि जैसे मैं फूल सिल सकूँ। तो यहाँ पे मैं धागा कट कर रही हूँ, कट कर लिया। अब इसको मैं यहाँ इसके अंदर से निकाल लेती हूँ। अब मैं सुई में धागा पिरो लूँगी। इस तरीके से सुई ले लिया मैंने। और सुई में मैंने धागा डाल लिया। अब मैंने ये वाला कोना पकड़ना है, इधर धागा मेरा इधर है, अब इधर से, अब आप तो बड़ा बनाओगे तो मैंने छोटा सा बना के दिखा रही हूँ आपको, सैंपल के तौर पे दिखा रही हूँ। बड़ा तो मैंने ये बना ही रखा है। तो इस तरीके से देखो ऐसे फोल्ड करते हुए ले जाएंगे हम। तो ये फूल की देखो गेटअप, ये अंदर की कलियां बन गई हैं। फिर इस तरीके से हम फूल को इसको घुमा लेंगे जो हमने ये बना रखा है। देखो फूल बन गया आराम से। अब हमने इसको सिल देना है इस पर।
अब हम यहाँ से सारे पत्तों में लेके आएँगे हम कि कोई भी पत्ती हमारी छूटे ना, कि निकले ना नीचे को। तो इस तरीके से हम इसकी सिलाई कर देंगे। आप अपने हिसाब से फूल लिपेटना, आपको कितना बड़ा चाहे, फैला हुआ चाहे। अब मैंने ये छोटा सा बनाया तो इसलिए इसकी पंखुड़ी छोटी सी आएगी। अब ये बड़ा बना है तो इसकी कई तय लगी हैं। देखो एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ और एक अंदर का नौ। तो ये ये ज़्यादा था, ये था एक सौ दो फंदों का, एक सौ दो फंदों पे बनाया था मैंने ये, चेन पे बनाया था तो ये बड़ा है। इस तरीके से आप छोटे छोटे फूल भी बना सकते हो और इसको आप पक्का कर लो, कहीं पे भी लगाने के काम आ जाएगा। आई होप आप लोगों को पसंद आएगा तो वीडियो लाइक ज़रूर करेगा, सब्सक्राइब ज़रूर करेगा। अब मैं इसके तोल के भी बता देती हूँ कि मेरा टोटल कितने ऊन में मेरा ये तैयार हो गया। ये एक से दो साल के बच्चे के लिए है। तो ऐसे इसको पक्का कर लीजिए। आपके पास ग्रीन धागा है तो आप नीचे से पत्ती भी बना लीजिए। तो इस तरीके का फूल कहीं पे भी लगा सकते हो। तो ये बन गया मेरा टोटल चार सौ पचहत्तर ग्राम में। तो चार सौ अस्सी ग्राम, पाँच सौ ग्राम लेके चलो। पाँच सौ ग्राम में ये मेरे फ्रॉक भी बन गई, जूते भी बन गई, बेल्ट भी बन गए, इनमें फूल भी बन गए और ये हेयर बैंड और फूल भी बन गया। तो आई होप आप लोगों को पसंद आएगा। तो आप ज़रूर सब्सक्राइब करोगे, ज़रूर कमेंट करके मुझे बताओगे कि मैंने कैसे बनाया, कैसी लगी आप लोगों को मेरी फ्रॉक। इस तरीके से ये ऊपर का हिस्सा अलग है, नीचे क्रोशिया का है। यहाँ से मैंने वीडियो में बता रखा है मैंने किस तरीके से यहाँ से फंदे उठाए क्रोशिया के। और ये पत्ते मैंने बनाए तो मैंने अलग अलग हैं, लेकिन एक ही धागे में एक ही साथ बनाए। और किस तरीके से मैंने इसमें फंदे बनाए और एक साथ कैसे बनाया, ये मैंने फर्स्ट भाग में डाल रखा है। तो आप फर्स्ट भाग देख सकते हो और उसमें से आपको सारी वीडियो की जानकारी मिल जाएगी कि कैसे कैसे मैंने तीन भाग में ये स्वेटर, ये फ्रॉक बनाया बच्चे का। Thank you, like share ज़रूर करें, सब्सक्राइब ज़रूर करें। प्लीज़ सब्सक्राइब नहीं करते हो, सब्सक्राइब ज़रूर चाहिए, मुझे सब्सक्राइब की बहुत ज़रूरत है। Thank you.